यूपी या Uttar Pradesh भारत का सबसे डेंसली पॉपुलेटेड स्टेट है। यहाँ पर एक रैपिड ट्रांजिट सिस्टम बनाना सिर्फ जरूरी ही नहीं बल्कि इजी भी है, क्योंकि Uttar Pradesh के शहरों की पॉपुलेशन डेंसिटी है इतनी कि एक रैपिड ट्रांजिट सिस्टम को बनाने की सारी कॉस्ट या बड़ी आसानी से रिकवर हो सकती है। यूपी का वास्ट एरिया लैंडलॉक्ड है। metro जैसे ट्रांजिट के लिए ये ऑटोमेटिकली यूपी के कई शहरों को सूटेबल बना देता है। पर पांच साल पहले तक इस स्टेट में एक भी metro system ऑपरेशनल नहीं थी और यूपी भारत के बाकी स्टेट से काफी पीछे छूट चुका था metro कंस्ट्रक्शन के हिसाब से। लेकिन इन पांच सालों में ही यूपी में तीन मेट्रोज कंस्ट्रक्ट होकर अपना काम शुरू कर चुकी है और ऑपरेशनल हो गई है और कुछ और जगहों पे काम शुरू है। तो ऐसा क्या हुआ अचानक कि यूपी में इतने रिसेंट के सालों के अंदर ही इतने metro सिस्टम्स बना दिए और इतनी तेजी से इनका कंस्ट्रक्शन किया? आज हम नोएडा की metro लाइन को छोड़ दे तो यूपी के बाकी सारे शहरों के अंदर metro के जो सिस्टम्स है उनको UPMRC या Uttar Pradesh Metro Rail Corporation के द्वारा कंस्ट्रक्ट और मेंटेन किया जा रहा है। और ये बात हमें यहाँ पर गौर करनी है कि UPMRC वर्ल्ड रिकॉर्ड्स रखती है in terms of metro construction speed और ये किस तरीके से ये फास्ट पेस में मेट्रोज बनाती है इसी के बारे में आज हम जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम एक छोटी सी टीम ढेर सारे वीडियोस बनाती है हर महीने और आपके सब्सक्रिप्शन से हमें बहुत सपोर्ट मिलता है, तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। बढ़ते हैं आगे। Uttar Pradesh एक ऐसा स्टेट है जो दिल्ली जैसे शहर से बहुत करीब है, पर जहां दिल्ली के पास वर्ल्ड क्लास metro system है वह यूपी के पास में कोई मॉडर्न ट्रांसपोर्टेशन का मोड नहीं था। इसलिए साल 2013 में Uttar Pradesh सरकार ने lucknow metro को बनाने और चलाने के लिए LMRC या lucknow metro Rail Corporation को एक स्पेशल पर्पस व्हीकल के तौर पर बनाया। LMRC के निर्माण को जून 2013 में Uttar Pradesh सरकार के कैबिनेट के द्वारा फाइनली अप्रूव किया गया और ये जो स्पेशल पर्पस व्हीकल था इसे कंपनी एक्ट 1956 के तहत 25 नवंबर 2013 को शामिल किया गया था और 24 दिसंबर 2013 को एक्चुअल में इसको काम शुरू करने का सर्टिफिकेट मिला। इस कंपनी के लिए ऑथराइज्ड कैपिटल जो इनिशियली मिला था वो था 2000 करोड़ रुपए का और फिर साल 2016 में lucknow metro को क्लियरेंसेस के प्रोसेस मिलते रहे और basically LMRC government of India और LMRC basically government of India और Uttar Pradesh सरकार के बीच में एक 50-50% साझा वेंचर में परिवर्तित हो गया। इसका परिणाम स्वरूप LMRC के बोर्ड को पुनः तैयार किया गया, जिसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा पांच नॉमिनी डायरेक्टर्स को अपॉइंट किया गया था और तीन फुल टाइम डायरेक्टर्स भी थे। जहां 2014 में lucknow metro को as mass rapid transit system के तौर पे कंस्ट्रक्ट करने के लिए काम शुरू किया गया था, वहीं पर फिर साल 2017 में सीएम योगी आदित्यनाथ और यूनियन मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा ट्रांसपोर्ट नगर और लखनऊ चारबाग के बीच में metro को इनॉग्रेट भी कर दिया गया। और दिक्कतों के बावजूद LMRC ने सक्सेसफुली लगभग तीन सालों में metro बनाई थी और इस कंपनी के इतने ज्यादा पोटेंशियल को देखते हुए 2018 में डिसीजन दिया गया कि LMRC।
को पूरे यूपी के अंदर काम दिया जाएगा और Uttar Pradesh Metro Rail Corporation नाम से इसे रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया गया। एक नई कंपनी बनी और सरकार ने पूरा metro बनाने का काम इस कंपनी के भरोसे रख दिया। अब एक कंपनी सरकार के उम्मीदों पर खरी भी उतरी, जहां साल 2019 में पीएम मोदी द्वारा lucknow metro की रेड लाइन को इनॉग्रेट करके ऑपरेशनल किया गया था। मतलब आप देख सकते हो कि UPMRC ने lucknow metro के एक पूरे entire stretch of new line को 4.5 इयर्स में कंस्ट्रक्ट कर दिया था। ये उस टाइम भारत की सबसे फास्टेस्ट कमीशन metro फैसिलिटी थी और इसने कई नई वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए in terms of construction speed. जैसे UPMRC ने सभी तेजी से अंडरग्राउंड metro स्टेशन बनाने का world record Limca book of records में दर्ज करवाया। lucknow metro के सीसीएस एयरपोर्ट स्टेशन को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के अंदर सबसे तेजी से बने हुए metro स्टेशन के रूप में भी मान्यता दी गई। Uttar Pradesh Metro Rail Corporation के अनुसार सीसीएस स्टेशन को 19 महीने और 10 दिनों के अंदर कंप्लीटली तैयार किया गया था, जो कि किसी अंडरग्राउंड स्टेशन के लिए बहुत तेज है। इस कंपनी के फास्ट पेस काम को देखते हुए इसे यूपी के एक और मेजर शहर कानपुर में metro बनाने के लिए चुना गया, जहां kanpur metro के कंस्ट्रक्शन के वर्क को 15 नवंबर साल 2019 में शुरू किया गया था, जिसका पहला सेक्शन दिसंबर 2021 में ही ओपन कर दिया गया। और अब सब जानते ही होंगे कि 2020 और 21 के अंदर लॉकडाउन और दूसरे रीजंस की वजह से काम देश के कई प्रोजेक्ट्स के अंदर स्लो डाउन या डिले चल रहा था। वहीं पर इन्होंने तीन साल में एक 8.9 किलोमीटर सेक्शन ओपन कर दिया, जिसको ऑरेंज लाइन के नाम से जाना जाता है आज, और आईआईटी कानपुर से लेके मोती झील के बीच में ये दौड़ती है। अब UPRC ने ये चमत्कार कर दिखाया था, जहां पर इन्होंने 24 मंथ्स में ही kanpur metro system को बना दिया और पूरे विश्व की ये fastest build and commission metro थी। और इसके बाद में UPMRC को काम मिला agra metro के लिए, और यहाँ पर 2020 में इसका भी कंस्ट्रक्शन शुरू हो गया, जो पेंडेमिक के दौरान था। रिसेंटली अगर अपडेट्स की बात करें तो agra metro का कंस्ट्रक्शन में ऑलरेडी ट्रायल शुरू हो चुके हैं, जहां पर आप आज के डेट में आगरा में metro को ऐसे व्यू में देख सकते हो जहां से आप ताजमहल भी देख सकते हो। ये 85 मीटर लंबा और साढ़े चार सौ टन वेट का एक टनल बोरिंग मशीन, जिसका नाम यमुना रखा गया है, वो टनल बोरिंग के लिए काम कर रही है, जहां पर साढ़े चार सौ मीटर लंबी टनल ये बनाएगी नदी के नीचे से। जो अपकमिंग अंडरग्राउंड स्टेशन होंगे, Jama Masjid metro station, Agra Fort metro station, इनको भी कनेक्शन देने के लिए ये काम करेगी। और सिर्फ 77 डेज के शॉर्ट स्पैन में ये काम किया जा रहा है। और इनफैक्ट जो काम जो है वो हो चुका है, जब 77 डेज के शॉर्ट स्पैन में से किया गया। इसके कंस्ट्रक्शन की स्पीड को देखकर agra metro प्रोजेक्ट साल 2024 में ओपन हो जाएगा, ऐसा हम क्लियरली देख सकते हैं। पर ये स्पीड आती कहां से है, इसके लिए UPMRC के फंक्शनिंग को समझना पड़ेगा। तो देखिए कई कारण है। kanpur metro जैसे प्रोजेक्ट UPMRC के लिए कई फैक्टर्स की वजह से इंपॉर्टेंट बने और इसका फायदा UPMRC ने बहुत हद तक उठाया। जब पूरे प्रोजेक्ट के लिए एक समान स्टैंडर्ड प्लान किया गया था, जिसका मतलब था कि लगभग हर गर्डर, हर एक पिलर एक जैसा था, या सारे स्ट्रक्चर्स के डिजाइन को पहले से ही अच्छे से प्लान किया गया था, सारे स्टेशन के डिजाइन को स्ट्रक्चरली सेम रखा गया था। तो या कंस्ट्रक्शन प्रोसेस में वर्कर्स को कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं करने पड़ते थे कोई भी चीज़ बनाने के लिए, बस just copy paste copy paste basis पर यहाँ पर चीज़ें बनाई जाती थी और पूरा प्लान उस हिसाब से बनाया गया था। वो एक स्टैंडर्डाइज गाइडलाइन का पालन करते थे जिसके कारण कॉन्ट्रैक्टर्स, वर्कर्स, इंजीनियर्स सबको मदद मिलती थी। और सबसे मेन बात, जो डिलेज आते हैं कोई इश्यूज की वजह से जो यूनिक होते हैं हर साइट के ऊपर, वो यहाँ पर ज़्यादा नहीं आते। दूसरा रीज़न ये है कि भारत के अंदर किसी metro project के लिए पहली बार एक गर्डर फैक्ट्री का यहाँ पर एस्टैब्लिशमेंट किया गया, जहाँ पर गर्डर्स को बेसिकली अलग जगह पे तैयार किया जाता और बाद में यहाँ पर इनको लाके असेंबल किया जाता। अब ऐसा नहीं है दोस्तों देश के अंदर गर्डर रख रख के मेट्रोज नहीं बनी है, लेकिन जनरली जिस शहर में metro बनती है वहां पर एक ओपन लैंड में एक गर्डर के लिए बेसिकली कास्टिंग यार्ड बनाया जाता है, जहां पर कुछ सांचे होते हैं या मोल्ड्स होते हैं जहां पर फिर बाद में कॉन्क्रीट फिल करके गर्डर बनाया जाता है। लेकिन क्योंकि ये एक ओपन लैंड के ऊपर बेस्ड लिटरली एक कास्टिंग यार्ड है किसी ईंट भट्टी के जैसे, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं पर गर्डर की बाहर आने की स्पीड कम होती है। लेकिन UPMRC के पास में लिटरली एक फैक्ट्री है जहाँ पर असेंबली लाइन चलती है, जहाँ पर ऑटोमेट किया गया है प्रोसेस को, जहाँ पर कॉन्क्रीट की कभी कमी नहीं होती, वहाँ पर एक स्ट्रीमलाइन तरीके से आप कहें तो लोग रोजाना काम करते हैं। और बाकी metro projects के लिए जो टेम्पररी गर्डर फैसिलिटीज बनाई जाती है कास्टिंग यार्ड्स की, वैसा सिस्टम यहाँ पे यूज नहीं होता। और ये जो गर्डर फैसिलिटी है फिर वो कानपुर को भी गर्डर देगी, वो आगरा को भी गर्डर देगी, इस तरीके से काम ये करती है और इसलिए ये काफी टाइम बचा पाते हैं। तीसरा रीजन है UPMRC के कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर्स को दिया गया कॉन्फिडेंस, जहां कॉन्ट्रैक्टर्स को फाइनेंस हो, मटीरियल्स को प्रोक्योर करने के लिए दिया गया क्रेडिट हो, या दूसरे तरीके से UPMRC के सीनियर ऑफिशियल से डायरेक्ट बात करने के लिए दी गई लाइंस, कॉन्ट्रैक्टर्स को बहुत ज्यादा छूट दी जाती है UPMRC के अंदर अपना काम करने के लिए। और जब भी कोई प्रॉब्लम आती है तब साथ में गवर्नमेंट के साथ मिलकर इसे सॉल्व किया जाता है। ये भी one of the biggest reasons है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर्स ही कहीं ना कहीं पर फिजिकल कंस्ट्रक्शन करते हैं और उनमें अगर कोई रोड़ा डालेगा तो वहां पे दिक्कतें आती है। और करंटली अगर आप Uttar Pradesh की गवर्नेंस को जानते हो तो बीच में लोकल लेवल पर अगर कोई रोड़ा डालने की कोशिश करेगा तो यहाँ पे ऊपरी गवर्नमेंट से स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाता है। चौथा रीजन है कोरोना पैंडेमिक के दौरान हुए लॉकडाउन के अंदर लाई गई पेस। UPMRC ने कोरोना महामारी को एक अवसर के रूप में लिया था, जहां पर metro कॉरिडोर के क्षेत्र को वो तेजी से तैयार हो सके, इसलिए नॉर्मल दिनों से अधिक काम वो करना शुरू कर चुके थे। यहाँ पर वर्कर्स चले ना जाए इसके लिए उन्होंने कामगार बस्ती का निर्माण किया, जहां पर canteen facilities, washrooms, clean water इन जैसी फैसिलिटीज को दिया गया। यहाँ तक कि जब महामारी के चलते प्रोजेक्ट्स को 4.5 मंथ्स के लिए रुकाया गया, तब कामगारों के लिए ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज भी बनाई गई थी या प्रोवाइड की गई थी ताकि वो अपने अपने घर जा सके। ऐसे कदम के कारण कामगारों का विश्वास इस प्रोजेक्ट के ऊपर है, जिसके लिए ये काम करने के लिए काफी ज्यादा एनकरेज होते हैं और रिकॉर्ड समय पर काम पूरा भी करते हैं। इसी का अगर ऑपोजिट एग्जाम्पल देखें तो मुंबई का metro लाइन टू ए और सेवन प्रोजेक्ट्स जो वैसे कोरोना के टाइम के आसपास में ओपन हो जाने चाहिए थे, वो काफी बड़े डीले का सामना इसलिए कर लिए क्योंकि वहां पर वर्कर्स अवेलेबल नहीं थे पैंडेमिक के काफी बड़े चंक के लिए, और अगर अवेलेबल थी भी तो पूरी प्रॉपर संख्या में नहीं। और जो ट्रस्ट था वो एमएमआरडीए के ऊपर कम था, जो कि यहाँ पर UPMRC में नहीं हुआ। पर भारत के बाकी स्टेट में इतनी तेजी से metro कंस्ट्रक्शन क्यों नहीं हो पा रहा, ये समझना भी जरूरी है। तो देखिए, भारत के कई स्टेट्स में कई प्रॉब्लम्स है जिनकी वजह से कंस्ट्रक्शन नहीं हो पाता, जिसके अंदर पहले कारण की बात करें तो वो है पॉलिटिकल will. LMRC या lucknow metro बनाने के लिए फॉर्म की गई थी, पर सरकार ने अपने पॉलिटिकल विल को दिखाकर LMRC को UPMRC में परिवर्तित किया कम समय में और काफ़ी चीज़ों को अच्छे से ध्यान में रखते हुए। इसके बाद में इस कंपनी को छूट दी गई कि वो चाहे वैसे करे, लेकिन समय पर काम करे और अच्छे से काम करे, जिसके लिए इन्होंने modern techniques, factory establishment, contractors को दिए जाने छूट, ये सब कुछ चीज़ें की है। अगर आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी है जहाँ पर मैंने दिल्ली metro की हिस्ट्री को एक्सप्लेन किया है, तो वहाँ पर मैंने कहा था कि दिल्ली metro Rail Corporation इतना बड़ा दिल्ली के अंदर जाल metro का इसलिए बिछा पाई है क्योंकि ये काइंड ऑफ इंडिपेंडेंट कंपनी है जहाँ पर सरकारी बाबू अफसर का ज़्यादा योगदान नहीं होता। इसका मतलब ये है कि ये जो UPMRC, DMRC जैसी बॉडीज़ है, ये चाहे टेंडर्स निकालना हो, डिसीजंस लेना हो, प्लान्स को अप्रूव करवाना हो, प्लान्स के अंदर चेंजेस लाना हो, ये डिसीजंस इंटरनली ले सकती है। यहाँ पर PWD के पास में जाना, फिर किसी MP के पास में जाना, फिर वहाँ पे कोई करना, वो सब चीज़ें नहीं होती। हालांकि एक ओवर अपर लेवल पे गवर्नमेंटल वॉच थ्रू होता है, लेकिन छोटे लेवल पे जो मेजरली डीलेज लाने वाला काम करने वाले इश्यूज आते हैं वो इन बॉडीज को फेस नहीं करते। इनफैक्ट बड़े बड़े डिसीजन जैसे पैसे कैसे मैनेज होंगे वो भी इन बॉडीज को सौंप दिया जाता है और कहीं ना कहीं पर ये काम यहाँ पर metro में हुआ है। और इसका बाय प्रोडक्ट ये है कि यूपी में बन रही metros one of the most efficient metros है, क्योंकि यहाँ पर कॉस्ट एस्केलेशन नहीं आता। एक और फैक्टर ये है कि यूपी अब एक मोनोपोलिस्टिक बॉडी बन चुकी है metro कंस्ट्रक्शन के लिए, जो चीजों को सिंगल हैंडेडली संभाल सकती है। लेकिन महाराष्ट्र के अंदर अगर देखें तो ऐसा काम नहीं हो पाया। जैसा महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, नागपुर इन शहरों में metro system एग्जिस्ट करती है, लेकिन सेपरेट बॉडीज के द्वारा बनी है। इनफैक्ट मुंबई के अंदर ही MMRCL ने एक अलग metro बनाई है, MMRD मल्टीपल लाइन्स अलग से बना रही है, जबकि मुंबई metro लाइन वन एक PPP मॉडल के अंदर रिलायंस के साथ में मिलकर बनाई गई थी और इसलिए ये प्रोजेक्ट्स इतने लेट चल रहे हैं। लेकिन फाइनली महाराष्ट्र में भी महा metro एस्टेब्लिश किया गया है, जो कि अलग से अभी मेट्रोस के ऊपर स्पेशली ध्यान देगा। बेसिकली इन कंक्लूजन अगर कहे तो UPMRC ने चीजों का फायदा उठाया जो उनको दी गई थी एज अपॉर्चुनिटीज। इसके बाद में इन्होंने एक कंप्लीट प्रोडक्शन लाइन सिस्टम बना लिया, जहां पर वो metro को तेजी से बनाने के लिए स्टैंडर्डाइज टेक्निक्स का यूज कर रहे थे, डिजाइन टेक्निक्स के ऊपर ज्यादा चेंजेस नहीं कर रहे थे। यहाँ पर बेसिकली वो अपने हिसाब से कुछ भी चेंजेस नहीं करते बैठ रहे थे, जो डिलेज आए कॉन्ट्रैक्टर्स, वर्कर्स, गवर्नमेंट सबके साथ में सपोर्ट में चल रहे थे, जिसके वजह से ये काम बहुत कम समय में कर पाए। आपको कैसी लगी ये वीडियो मुझे जरूर बताना कमेंट्स में, और मिलेंगे अगले वीडियो में।